आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज हमारा क्वेश्चन है ये, हमारे पास दे रखा है एरिया अंडर डिफरेंट क्रॉप्स, ठीक है, in a certain village is given below. हमारे पास एक टेबल दे रखी है, उसमें क्या है, क्रॉप्स है कुछ, ज्वार, वीट, शुगर केन, वेजिटेबल्स, ठीक है। और हमें क्या दे रखा है, उसका एरिया दे रखा है इन हेक्टर्स, मतलब आठ हज़ार हेक्टर वो में क्या उगाता है, वो ज्वार उगाता है। छः हज़ार में क्या है, वीट है, दो हज़ार में क्या है, शुगर केन, और दो हज़ार हेक्टर्स में एरिया में क्या है, वेजिटेबल्स है, ठीक है। हमें क्या करना है, represent it by a pie diagram. तो बेसिकली हमें क्या करना है, इस टेबल को एक पाई डायग्राम की तरह रिप्रेजेंट करना है, ठीक है, कन्वर्ट करना है। तो देखो, सबसे पहले पाई डायग्राम को कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या चाहिए, हर इस ज्वार, वीट, शुगर केन और वेजिटेबल के एंगल्स चाहिए जो हम इस सर्कल में ड्रॉ कर पाएंगे। जैसे मान लो अगर ये लाइन है तो कितना एंगल बनाऊं कि मैं ज्वार को रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, कितना, ठीक है। तो वो उसे हम कहते क्या हैं, उसे कहते हैं हम सेंट्रल एंगल्स, ठीक है, उसे कहते हैं हम सेंट्रल एंगल्स। तो हमें बेसिकली सेंट्रल एंगल्स निकालने हैं सबसे पहले, उसके बाद हम जो एंगल्स आएंगे उसको क्या करेंगे, सर्कल में ड्रॉ करेंगे। तो देखो, सबसे पहले हम क्या करते हैं, एरिया का टोटल निकालते हैं कि ये, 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 ये मिलके कितना एरिया कवर कर रहा है, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ टोटल एरिया, ये कितना हो गया, आठ हज़ार प्लस छः हज़ार, चौदह हज़ार प्लस दो हज़ार सोलह प्लस दो अट्ठारह, तो टोटल एरिया कितना है अपना, अट्ठारह हज़ार, ठीक है। अब देखो सेंट्रल एंगल निकालने हैं हमें, तो सबसे पहले हम किसका निकालेंगे, निकालेंगे हम ज्वार का। तो ज्वार का एरिया क्या होगा, सेंट्रल एंगल क्या होगा, देखो एरिया है इसका आठ हज़ार जिसमें ज्वार उगती है, और टोटल एरिया क्या है अट्ठारह हज़ार सारे क्रॉप्स का मिला के, इनटू में सर्कल का ये वाला एंगल कितना होता है, तीन सौ साठ डिग्री, थ्री सिक्सटी डिग्री। अब देखो तीन जीरो से ये तीन जीरो कट गए, अट्ठारह से छत्तीस कटेगा तो क्या आएगा दो, और ये क्या बचा जीरो, ये आ गया। एट इंटू ट्वेंटी, तो ये कितना एंगल आएगा, वन सिक्सटी डिग्री, ठीक है। अब देखो सेकंड है हमारा वीट, वीट का क्या है छः हज़ार, तो मैंने यहाँ पे लिखा वीट, वीट का टोटल एरिया क्या है छः हज़ार, और पूरा टोटल क्रॉप्स का एरिया क्या है अट्ठारह हज़ार, और एंगल कितना होता है टोटल तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है। देखो तीन जीरो से ये तीन जीरो कट गए, अट्ठारह इंटू ट्वेंटी करेंगे तो आएगा थ्री सिक्सटी, अब ट्वेंटी इंटू सिक्स करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास एक सौ बीस डिग्री। तो वीट का एरिया क्या आ गया, वीट का एंगल क्या आ गया, सॉरी सेंट्रल एंगल एक सौ बीस डिग्री। अब देखो थर्ड है हमारे पास कौन सी क्रॉप है हमारी, शुगर केन, तो ये है शुगर केन्स, इसका एरिया है अपना दो हज़ार टोटल एरिया अपना अट्ठारह हज़ार इंटू में तीन सौ साठ डिग्री। ये कितना हो जाएगा? तीन ज़ीरो से ये तीन ज़ीरो का है, अट्ठारह से ये टू ज़ा और zero twenty, twenty into two forty degree. ठीक है, तो शुगर केन का एंगल क्या आ गया? चालीस डिग्री। फोर्थ है हमारा, चौथा है वेजिटेबल और उसका एरिया क्या है? दो हज़ार। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ वेजिटेबल्स, उसका है अपना दो हज़ार और टोटल सबका मिला के कितना है? अट्ठारह हज़ार इंटू में तीन सौ साठ डिग्री। तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो काटे मैंने, अट्ठारह और थ्री सिक्सटी को काटोगे तो क्या मिलेगा? बीस, बीस इंटू दो, इसका भी क्या आ गया? चालीस डिग्री। अब देखो हमने क्या करा, सब क्रॉप्स के सेंट्रल एंगल्स निकाल लिया। अब बस एंगल्स को हमें क्या करना है, इसमें ड्रॉ करना है। इसका है एक सौ साठ, इसका एक सौ बीस और इन दोनों के चालीस और चालीस। ठीक है, तो चलो अब इसमें ड्रॉ करते हैं। तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो सेंटर है उससे एक लाइन खींचेंगे सर्कल तक की। ठीक है, फिर क्या करेंगे, हम डी लेंगे, रखेंगे और हमें कितना एंगल चाहिए, हमें एंगल चाहिए 160 डिग्री। हम 160 डिग्री यहाँ पे बनाएंगे। तो ये मैंने रखा डी, अब हमें चाहिए 160। तो देखो 150 ये रहा, 160 ये रहा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको 160 डिग्री पे एक डॉट पुट कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैंने एक डॉट डाल दिया। तो ये टोटल एंगल कितना हो गया यहाँ से यहाँ तक, 160। अब इस सेंटर पॉइंट से इस वाले डॉट पॉइंट को क्या करना है, हमें ज्वाइन करना है। ठीक है, तो बट हम ज्वाइन कहाँ तक करेंगे, बस सर्कल तक करेंगे। क्यों? क्योंकि पाई डायग्राम जो होता है वो सिर्फ सर्कल के अंदर होता है, बाहर नहीं आता। तो ये जो पूरा एंगल है, ये एंगल हमने अभी कितना ड्रॉ करा है, 160 डिग्री डी की हेल्प से। और ये क्या दिखा क्या रहा है, ये दिखा रहा है ये जो क्रॉप्स है वो कौन सी है, ज्वार है। तो यहाँ पे लिख दो ज्वार। ठीक है, इसका एंगल क्या है, 160। अब देखो नेक्स्ट है 120 डिग्री। इसको क्या करेंगे हम, फिर से डी रखेंगे और हम क्या करेंगे, अब 120 डिग्री बनाएंगे। सेंटर से मैच कराया, लाइन से कोइंसाइड कराया, अब 120 डिग्री ये रहा। हमने क्या करा, एक डॉट पुट कर दिया यहाँ पे। ठीक है, अब उस डॉट से इसके सेंटर को ज्वाइन करेंगे, लेकिन सिर्फ कहाँ तक, जहाँ तक सर्कल की बाउंड्री है, मतलब यहाँ तक। ठीक है, तो ये जो ए, ये जो हमारा एंगल आया, अब ये एंगल कितना है हमारा, ये है 120 डिग्री। ये 120 किसका एंगल है, वीट का। तो यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया, वीट। अब नेक्स्ट है 40, उसके नेक्स्ट भी है 40। तो देखो अब हम करेंगे पहले ये वाला 40 डिग्री। ठीक है, तो ये क्या होगा, मैंने फिर से डी रखा है, ऐसे सेंटर पर रखा, लाइन से मैच कराया और 40 डिग्री, तो ये रहा 40, एक डॉट मार दिया मैंने 40 पे। और क्या करा, फिर से वही सेंटर से लेकर उस डॉट को ज्वाइन कराया और एक लाइन खींच दी। तो लाइन ऐसे मैंने खींची, ये, ठीक है? सर्कल से बाहर मत जाने देना, सर्कल के अंदर रखना लाइन को। तो ये जो एंगल हो गया, ये अपना कितना हो गया? चालीस। और ये किसका एंगल है? ये है शुगर केन का। तो यहाँ पे लिख लो शुगर केन्स। और ये जो बाकी का बचा ये भी क्या है? चालीस। तो ये पूरा तीन सौ साठ था, तो बचा हुआ क्या हो गया? अपने आप ही चालीस। ये क्या है? अपना वेजिटेबल्स। यहाँ लिख दो वेजिटेबल्स, ठीक है। तो यही हमें पाई डायग्राम बनाना था और ये हमने बना लिया। किसकी हेल्प से? इस टेबल की हेल्प से, ठीक है। तो अब लास्ट में बस यहाँ पे लिख दो कि ये जो फिगर है हमारी, ये क्या है? एक पाई डायग्राम है। जो हमने ड्रॉ करा है वो एक्चुअली में है क्या? पाई डायग्राम। बनाना भी क्या था हमें? बनाना भी था हमें पाई डायग्राम। तो जो क्वेश्चन ने बोला था हमने बना लिया। तो ये इस क्वेश्चन का solution and thank you for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।